दूरी और विस्थापन में अंतर। तय की गई दूरी और विस्थापन में क्या अंतर है? देखिए, दूरी किसी वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय किए गए भाग की लंबाई को उस वस्तु द्वारा चली गई को दूरी कहते हैं। किसी वस्तु की अंतिम तथा प्रारंभिक स्थितियों के बीच की दूरी को उस वस्तु को कहते हैं, मतलब कि विस्थापन कहते हैं। और देखिए आपको हम बताते हैं, मान लीजिए कोई वस्तु यहाँ पर है और यहाँ से यहाँ तक आया और फिर इधर वस्तु आ गया, ठीक है, और फिर ये वस्तु जो है यहाँ पहुँच गया, तो दो पॉइंट हुआ यहाँ पे, तो दो बिंदुओं के न्यूनतम दूरी को हम विस्थापन कहते हैं और इस वाला को जो है हम पूरा दूरी कहेंगे, ठीक है। तो shortest distance between two point is called displacement, यानी विस्थापन। दो बिंदुओं के न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं और किसी वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय किए गए भाग के लंबाई को, माने जैसे मान लीजिए ये पूरा लंबाई को हम दूरी कहते हैं, ठीक है। दूरी को देखिए, दूरी क्या है कि अदिश राशि है और विस्थापन क्या है, सदिश राशि है। दूरी जो है, तय की गई दूरी हमेशा धनात्मक होती है, दूरी हमेशा धनात्मक होता है। विस्थापन जो है आपका धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य भी हो सकता है। तय की गई दूरी हमेशा विस्थापन के बराबर या अधिक होती है। विस्थापन के बराबर हो सकता है, कम कभी नहीं होगा, अधिक हो सकता है, बराबर भी हो सकता है, अधिक भी हो सकता है। अब देखिए, विस्थापन हमेशा तय की गई दूरी से कम होता है, कम होगा या तो बराबर होगा, अधिक कभी नहीं होगा। तो इस वीडियो में आपको हम बताएं दूरी और विस्थापन में अंतर।